और माननीय पप्पू यादव जी को जैसा उनका दावा है, मैं नहीं जानता, आश्वासन के बाद धोखा धोखा नहीं हुआ।
हम्म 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 हम्म
अगर जो जो उनका दावा है कि हमको कहा गया था और उन्होंने अपनी पार्टी का विलय कर लिया, और विलय करने के बाद अगर सिंबल आप दे रहे हैं, भाई तो अपमान है सीधा ना कि लालटेन है, और लालटेन को पकड़ने के लिए चाहिए हाथ, हाथ है कांग्रेस के पास, हाथ को काट दिया।
हम्म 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 हम्म
Bima Bharti जी तो सरकार को ही अस्थिर कर रही थी, राजनीति में रंगे हाथ पकड़े भी गए।
हम्म हम्म। नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं वसीम खान। 2024 lok sabha chunav और सियासत गर्म, बिहार की सियासत में पारा हाई है। देखिए, एक तरफ जहां महागठबंधन के अंदर तो हलचल है ही, पप्पू यादव हो या फिर कांग्रेस, तमाम जो महागठबंधन के घटक दल है, अब तक सीट बंटवारा नहीं हो पाया है। लालू प्रसाद यादव ने तो कई उम्मीदवारों को सिंबल भी दे दिए हैं। वहीं JDU में लगातार टूट, Bima Bharti सुर्खियों में है, पूर्णिया से चुनाव लड़ेंगी यह भी कहा जा रहा है, सिंबल भी दे दिया गया। हमारे साथ Neeraj Kumar जी हैं, JDU के कदावर नेता हैं, बेबाकी से अपनी बातों को रखते हैं, एमएलसी साहब मुख्य प्रवक्ता हैं, इनसे बात करेंगे। JDU में भगदड़ रुकेगी या अभी और चलेगी?
Bima Bharti जी तो सरकार को ही अस्थिर कर रही थी, राजनीति में रंगे हाथ पकड़े भी गए, तो इनके बारे में तो स्वाभाविक था कि इनको जाना है, तो गए।
हम्म हम्म अच्छा, आप लोगों को पता था?
बिल्कुल भाई, जो सरकार को अस्थिर करने में लगा हुआ हो, जब विश्वास मत के दौरान ही इन इनकी नीयत का पता चल गया था, तो नीयत का जब पता चला तो उसका पर्दाफाश हो गया।
हम्म हम्म अच्छा,
तो पर, पर्दाफाश हो गया। और, और इन्होंने
हम्म
जनता दल यू से तो इस्तीफा दिया, लेकिन विधायिका से नहीं।
हम्म
विधायिका से भी इस्तीफा दे देना चाहिए।
हम्म
अगर आपको लगता है कि पार्टी की नीतियां गलत है तो इस्तीफा देना चाहिए।
हम्म हम्म
अब हमारे यहाँ तो सीटों का ऐलान हो गया, उम्मीदवार की घोषणा हो गई, लेकिन महागठबंधन जो ठगबंधन है, हालात क्या है भाई?
हम्म हम्म जी
अब इससे बड़ा अपमान कांग्रेस पार्टी का क्या हो सकता है कि यह कहा जा रहा है, राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शिवानंद तिवारी जी ने कहा कि आरजेडी के कंधे पर ही महागठबंधन को बिहार में सीट दिलाने की जिम्मेदारी है, और महागठबंधन में बड़े भाई की भूमिका में मजबूत दल आरजेडी है।
हम्म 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 हम्म
आरजेडी के सहारे ही कांग्रेस को lok sabha chunav निक, निकालना है।
हम्म हम्म
इसका मतलब कि 2019 में तो एक सीट जीता था, तो आप ही भाई आप तो एक सीट भी नहीं जीते थे और कांग्रेस पार्टी एक सीट जीती थी।
हम्म। हम्म।
तो ये कोई मेरा मामला नहीं है, उनका अंदरूनी मामला है। लेकिन कांग्रेस पार्टी को राजनीति में जो औकात बताया जा रहा है, अब कांग्रेस के स्वाभिमान को क्या हो गया है मुझे नहीं पता चल रहा है।
हम्म। आपके पार्टी की लेडी सिंघम Bima Bharti अब राजद की हो गई हैं, सदस्यता ले लिया, पूर्णिया से चुनाव लड़ेंगी, एक तरफ पप्पू यादव होंगे, Bima Bharti बनाम पप्पू यादव, क्या लग रहा है, क्या ये है?
देखिए 2014 में भी हम चुनाव जीते जब मेरी प्रतिकूल स्थिति थी, और माननीय पप्पू यादव जी को जैसा उनका दावा है मैं नहीं जानता, आश्वासन के बाद धोखा, तो खोने के लिए क्या बचा हुआ है इनके पास?
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
अब
हम्म।
लड़ेंगे चुनाव, क्यों नहीं लड़ेंगे चुनाव?
हम्म। पप्पू यादव के साथ धोखा हो गया।
तो धोखा नहीं हुआ।
हम्म।
अगर जो जो उनका दावा है कि हमको कहा गया था और उन्होंने अपनी पार्टी का विलय कर लिया, और विलय करने के बाद अगर सिंबल आप दे रहे हैं और रात के अंधेरे में आप, अब तो सब जगह लाइट हो गया है, अब रात में ललटेन दीजिएगा और ललटेन में ललटेन को पकड़ेगा कौन?
हम्म। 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 हम्म।
हाथ, आ हाथे को काट दिया आप, तो पकड़ा वो हवा में ना उड़ जाएगा।
हम्म। हम्म।
भाई ये तो अपमान है सीधा ना कि लालटेन है और लालटेन को पकड़ने के लिए चाहिए हाथ, हाथ है कांग्रेस के पास, हाथ को काट दिया।
हम्म। पर आप कह रहे हैं कि कुछ ठीक ठाक ठीक ठाक नहीं है, परिस्थितियाँ अनुकूल नहीं है, मगर फिर भी अभय कुशवाहा के बाद Bima Bharti गई ना, और महागठबंधन के नेताओं का दावा है कि इंतज़ार कीजिए, अभी और लोग आने वाले हैं।
इसका मतलब है कि राष्ट्रीय जनता दल के कार्यकर्ताओं में योग्यता नहीं है क्या?
हम्म।
अरे तो चुनाव के समय दल बदल होता रहता है, लेकिन अगर ऐसे सवाल पर कोई राजनीतिक मंतव्य होगा तो भाई दूसरे दल के लोग भी दूसरी पार्टी में जाएंगे तब क्या होगा?
हम्म। हम्म। हम्म।
सवाल इस बात का है कि क्या राजनीतिक कार्यकर्ता को जो ईमानदार और कर्तव्यनिष्ठ रहता है, पाँच साल तक पार्टी का सेवा देते रहता है, क्या वैसे लोगों की भूमिका खत्म हो गई है?
हम्म।
मैं दलगत आधार पर नहीं बोल रहा हूँ, मैं किसी राजनीतिक दल कोई अछूता इस मामले में नहीं है, लेकिन हमारी यह पीड़ा जरूर रहती है कि राजनीतिक कार्यकर्ताओं को दरकिनार कर कर करके अगर टिकट दिया जाता है तो पार्टी का फैसला तो सब मानते हैं, लेकिन राजनीतिक दलों को विचार करना चाहिए जरूर।
हम्म। आप लोग ने भी तो रमेश कुशवाहा को लेके आए।
मैं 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 कह रहा हूँ, मैंने पहले भी कहा कि किसी राजनीति के संदर्भ में मैं नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन आखिर राजनीतिक कार्यकर्ता बच पाएंगे क्या?
हम्म। हम्म।
उनकी भूमिका रह पाएगी क्या?
हम्म।
भाई हम लोग राजनीति में संघर्ष के बदौलत आए, कोई पैरवी से नहीं आए। तो आज संघर्ष के बदौलत आए हैं तो मन में निराशा नहीं होता है।
हम्म।
लेकिन कल होकर के ये ठेकेदार पट्टेदार इस टाइप का लोग जब राजनीति में आने लगेगा तो राजनीति को तो राजनीति का कूड़ेदान बना देगा सब।
हम्म। पप्पू यादव कह रहे हैं कि पूर्णिया उनकी माँ है और वो संघर्ष जारी रखेंगे, पीछे नहीं हटने वाले हैं। तो ऐसे में क्या लग रहा है, पूर्णिया का समीकरण किस ओर जा रहा है नीरज जी?
देखिए, अगर माँ उन्होंने कहा है तो माँ बेटा वही यशस्वी होता है जो हर स्थिति में अपनी माँ के साथ खड़ा रहता है।
हम्म।
तो पूर्णिया की धरती को आपने माँ कहा है तो और आपके पास खोने के लिए कुछ भी बचा हुआ नहीं है, इसलिए हमारी उम्मीद है कि अपनी बात पर कायम रहेंगे और पूर्णिया सीट में हमारे लिए कोई संकट नहीं है।
तो पप्पू यादव लड़ेंगे तो
वो राष्ट्र नहीं, वो राष्ट्रीय जनता दल के लिए संकट है ना, हमारे लिए क्या संकट है भाई।
हम्म।
उनका गठबंधन का सैद्धांतिक गठबंधन का हालांकि धोखा हुआ है, उसके सहयोगी है माननीय पप्पू यादव जी।
हम्म।
तो हम तो 2014 में भी जीते, 19 में भी जीते और 24 में भी जीतेंगे।
धोखा पप्पू यादव के साथ किसने किया, Tejashwi यादव ने या फिर राहुल गांधी ने?
नहीं, राहुल गांधी जी को हम कैसे कहेंगे, वो तो कांग्रेस पार्टी के हैं, तो कांग्रेस पार्टी के साथ तो गठबंधन ही नहीं हुआ है।
हम्म। नहीं, विलय पार्टी का तो कांग्रेस में ही पप्पू यादव ने किया, बातचीत करके की होगी।
नहीं भाई, तो कांग्रेस से बातें नहीं कर रहे, कांग्रेस से ये लोग दरकिनार कर रहा है कांग्रेस को।
हम्म।
कांग्रेस को कह रहा है दे दे राम, दिला दे राम, देने वाला सीताराम, कुछ दे मिल जाएगा।
हम्म। हम्म।
अरे भाई 2019 में कांग्रेस को सीट जीती, राष्ट्रीय जनता दल नहीं जीत पाया था एक भी सीट।
हम्म। हम्म।
तो कांग्रेस को कमजोर कांग्रेस का नेतृत्व ही मान रहा है, इसी के लिए हमको आश्चर्य होता है।
Bima Bharti पर कार्रवाई करेंगे?
अब वो तो प्रदेश नेतृत्व का है, ऐसे भी जनता कार्रवाई कर देगी, जनता ही कार्रवाई कर देगी।
हम्म। जब आप लोगों को पता था कि सरकार आ, मतलब अस्थिर कर कर रही है वो, तो उस वक्त मुख्यमंत्री nitish kumar ने या फिर आप लोगों ने क्या पार्टी के शीर्ष नेताओं ने बातचीत करने की कोशिश की कि आखिर ऐसा क्यों कर रही हैं वो?
बिल्कुल हर संवाद किया गया। जब इन लोगों की नीयत में खोट पता चल गया, ये लोग सर, साजिश में शामिल हैं, तो अब तो आर्थिक अपराध इकाई को दिया गया, तब ईडी जांच कर रही है, ईडी को रेफर किया गया, अब नतीजा आने दीजिए।
हम्म। क्या टिकट की मांग आप लोगों की तरफ भी था Bima Bharti का कि वो चुनाव लड़ना चाहते हैं?
नहीं, ऐसी जानकारी तो मुझे नहीं है।
कोई जानकारी नहीं है। अच्छा, ये बताइए कि अभी एनडीए का सीट बंटवारा हो गया, उम्मीदवारों का भी ऐलान हो गया है, मगर महागठबंधन कह रही है कि 10 सीट से ज़्यादा नहीं जीतेंगे।
अब देखिए, कहने के लिए तो किसी को कहने की ज़रूरत नहीं, वो अपने बारे में कुछ बोलेंगे भाई कितना जीतिएगा आप।
तो वो तो कह रहे हैं कि उन घोड़ों को फिर से रेस में दौड़ा दिया जो कि चोटिल हो गए हैं।
अरे भाई, तो इसका कारण है ना, उनके पास जीरो घोड़ा था, कोई जीता ही नहीं इनका घोड़ा।
हम्म।
तो इनका घोड़ा जो पिछला चुनाव लड़ा था वो सब अयोग्य है।
हम्म। हम्म।
पिछला बार लड़ाए थे ना भाई, बहुत लोग को लड़ाए हैं जिनको इस बार उम्मीदवार बनाए हैं।
हम्म। हम्म।
ये तो अपने जाल में अपने फंस रहे हैं बोल कर करके।
हम्म। कह रहे इस बार दस से ज़्यादा नहीं।
अरे भाई दस भी मान लिए ना, हम इनको मानते हैं ज़ीरो पर आउट,
हाँ। अच्छा। तो आप गुस्सा में तो आप गुस्सा में कर रहे
वो हमको दस दे रहे हैं, हम उनको जो ना गुस्सा में काहे कहेंगे, दो हज़ार उन्नीस में हुआ है तो उदाहरण है, लोकसभा में ज़ीरो पर आउट हुए हैं।
हम्म। हम्म। कह रहे nitish kumar ji pressure politics कर रहे हैं।
फैमिली पॉलिटिक्स नहीं करते हैं, प्रेशरे पॉलिटिक्स नहीं करते हैं, फैमिली पॉलिटिक्स नहीं करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जनता को अगर चुनना होगा तो जनता किसको चुनेगी?
हम्म।
फैमिली पॉलिटिक्स वाले को चुनेगी। अब क्या होगा, माननीय उदय नारायण चौधरी, माननीय शिवानंद तिवारी, माननीय जगता बाबू, माननीय श्याम रजक जैसे सीनियर नेता हैं उस पार्टी में, कहाँ है भाई?
हम्म। हम्म।
अगर उस पार्टी में मंच बनेगा तो जो सूचना मिल रही है तो अगली अगली कतार में तो वही लोग रहेंगे ना, परिवार के लोग।
हम्म।
तीन लोगों, इन लोगों के, के संघर्ष का क्या हुआ?
हम्म।
कैसा सिला दिया प्यार का?
राजद तो कह रहे रिटायरमेंट की ओर बढ़ चुके हैं nitish kumar.
अरे राजनीति से रिटायरमेंट, ये तो बहुत दिन से कह रहे हैं लोग, चौबीस नवंबर 2005 से उल्टे हो जाता है असरे।
हाँ। हम्म। हम्म। ना कह रहे हैं इस बार तो फाइनल है, अब तो कदम बढ़ा दिया है, पहले रुके हुए थे, अब तो चल रहे हैं रिटायरमेंट।
अरे जब घोषणा करना होगा तो nitish kumar कोई ईडी या सीबीआई वाले हैं कि डर से इधर उधर जाने वाले हैं?
हम्म। हम्म।
वो कलेजा ठोक करके व्यक्ति तो इतना भारी है तब ना क्लाइमेट लीडर का भी उपाधि मिला, अब बगैर nitish kumar के हाड़ में हल्दी नहीं लगा, दो बार हमरे चलते हाड़ में हल्दी लगा।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो कह रहे nitish kumar जी गए, वो थोड़ी आए थे आप लोगों के पास।
हाँ कौन?
nitish kumar जी चल कर गए, उन्होंने कहा बचा लीजिए।
एन, ए, अरे एक मीडिया हाउस को दिया गया बयान है मेरे पास, जिसमें माननीय लालू जी ने कहा कि मैंने पहले फ़ोन किया।
हम्म। हम्म।
वो तो बयान है, ऑन रिकॉर्ड बयान है।
तेजस्वी यादव फिर झूठ बोल रहा है।
तो इसका मतलब अपने पिताजी को गलत करार दे रहे हैं।
आपने सुना है ना, तेजस्वी यादव तो एक दो बार नहीं कई बार उन्होंने कहा है।
हाँ, अरे तो हमने भी उनको स्मरण दिलाया है कि आपके पिताजी ने कब एक मीडिया हाउस को दिया गया बयान है।
हम्म। हम्म।
मीडिया हाउस देश के बड़े पत्रकार थे, पूछा कि किसने फ़ोन किया, आपने पहले कि उन्होंने, नीतीश जी ने?
हम्म। हम्म।
तो लाल एक, उन्होंने कहा, लालू जी ने कहा कि मैंने पहले फ़ोन किया है। तो इसका क्या मतलब निकला?
हम्म। चलिए, Neeraj Kumar जी थे, बेबाकी से तमाम सवालों को इन्होंने जवाब दिए हैं। खैर, स्टूडियो में इतना ही, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।